तो दोस्तों, आपको बाइक खरीदना है या स्कूटर खरीदना है, जो भी हो, आपको एक इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीदना चाहिए। मैं आज आपको बताने वाला हूँ टॉप फाइव ऐसे रीजन के बारे में जिस आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर क्यों खरीदना चाहिए उसके बारे में बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे पॉजिटिव पॉइंट है। क्योंकि पेट्रोल तकरीबन सेंचुरी मार चुका है और आप सभी लोगों को पता है कि पेट्रोल और का कीमत कितना डे बाय डे इंक्रीज हो रहा है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। वीडियो शुरू करने से पहले subscribe करो और बेल आइकन को दबाओ और लाइक तो आप लाजमी करेंगे ही करेंगे और वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली जो चीज़ है जो आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर या इलेक्ट्रिक बाइक की तरफ आपको जाना चाहिए दोस्तों, यह है लो मेंटेनेंस कॉस्ट। आपको क्या होता है, जो भी अभी अभी मैंने कुछ ही दिनों पहले ही एक सुजुकी एक्सेस खरीदा हूँ, उसमें क्या आपको सर्विसिंग का दिक्कत है, आपको जाकर सर्विसिंग वगैरह करना है, आपको ऑयल चेंज करना है। लेकिन आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको ऐसा कुछ भी नहीं करना। यहाँ पर एक मोटर टाइप का लगता है, वो अलग टाइप का है, तो यहाँ पर आपको सर्विसिंग बहुत ही ज़्यादा कम खर्चा देखने को मिला। हाँ, नोट बोल्ट नॉट बोल्ट थोड़ा बहुत ढीले हो गए, वो हो गए, वो तो आपको तकरीबन मतलब आप मान सकते हैं अगर आप तीन साल में एक लाख रुपये आप एक लाख तकरीबन सेवन, अगर आप एक लाख मेंटेनेंस में आप नॉर्मल व्हीकल में आप डालते हो तो तकरीबन आपको इलेक्ट्रिक में तकरीबन पाँच से दस हज़ार के बीच आपको हो जाएगा। मतलब बहुत ही ज़्यादा लो आपको मेंटेनेंस कॉस्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों, यहाँ पर जो दूसरा रीजन मैं आपको बताऊंगा कि क्यों क्यों आपको एक इलेक्ट्रिक स्कूटर प्रेफर करना चाहिए, ना ही आपको प्रेफर करना चाहिए एक पेट्रोल वाला गाड़ी, क्योंकि यहाँ पर आपको जो एनवायरनमेंट फ्रेंडली ज़्यादा होते हैं। आपको ना पॉल्यूशन की सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत है, आपको पता है कि कितना ज़्यादा आरटीओ का चेकिंग होने लगा है, तो यहाँ पर आपको कुछ भी दिक्कत नहीं है, पॉल्यूशन वगैरह कुछ नहीं होगा, आप एनवायरनमेंट फ्रेंडली जाओगे, मतलब गो ग्रीन। तो यह है दूसरा रीज़न जो आपको ख़रीदना चाहिए एक इलेक्ट्रिक व्हीकल, क्योंकि ज़्यादातर वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली होते हैं। तीसरा रीज़न यहाँ पर यह आ जाता है कि यहाँ पर जो कॉस्ट इफेक्टिव बहुत ही ज़्यादा कम पड़ जाता है। पेट्रोल आपको सौ रुपये लीटर आपको जबकि देखने को मिला है, लेकिन आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल में कैसा होता है, आपको तकरीबन नाइन्टी फाइव परसेंट के आसपास आपका बचत हो जाता है। मेरा दोस्त के पास इलेक्ट्रिक व्हीकल है तो तकरीबन बहुत बार बुरा लगता है कि हमारा पेट्रोल सौ रुपये के आसपास है, लेकिन उनका क्या करे इलेक्ट्रिक में चार्ज बचा है तकरीबन एक किलोमीटर अगर आप जाते हैं तकरीबन दो तीन रुपये ही लगते हैं। लेकिन यहाँ पर जब आप बात करेंगे एक यहाँ ये व्हीकल की जो पेट्रोल पे चलता है, वहाँ पर आपको जो कॉस्ट है ज़्यादा पेट्रोल भी ले जाता है। तो ये एक मेजर पॉइंट है जिसमें आपको एक इलेक्ट्रिक व्हीकल को आपको लेना चाहिए, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल में जो कॉस्ट है बहुत ज़्यादा कम आता है। और मैंने आपको बताया कि जिसमें आपको जो बेनिफिट बहुत ही ज़्यादा मिलता है क्योंकि आप गो ग्रीन जाओगे। लेकिन दोस्तों आखिरी में सबसे बड़ा पॉइंट है कि बहुत ही ज़्यादा एक इलेक्ट्रिक स्कूटर यहाँ पर अभी भी आ रहे हैं, अभी जो आ रहे हैं यहाँ पर लो मेंटेनेंस के साथ यहाँ पर आपको लाइसेंस वगैरह की भी ज़रूरत नहीं है। मतलब लाइसेंस का किसी भी तरह की दिक्कत नहीं है, आप आरटीओ के पास जाओगे, गाड़ी का रजिस्ट्रेशन कराओगे, आरसी कराओगे, ये कुछ भी इलेक्ट्रिक व्हीकल में ज़रूरत नहीं है। जो लो स्पीड वाला होता है, हाई स्पीड में आपको ज़रूरत हो सकता है, लेकिन जो लो स्पीड का इलेक्ट्रिक व्हीकल है इसमें आपको किसी भी तरह की आपको नहीं ज़रूरत पड़ता, ना ही आपको लाइसेंस की ज़रूरत है, ना ही आपको आरटीओ में जाना पड़ेगा, ना ही आपको गाड़ी का का, कागज़ पत्र करना पड़ेगा। मतलब बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं, आप बच जाओगे अगर आप एक Electric Scooter लेना चाहते हो। दोस्तों ये छोटा सा वीडियो था, लेकिन मुझे पता है आप सारे लोगों को हेल्पफुल डेफिनेटली हुआ होगा कि इलेक्ट्रिक व्हीकल आपको क्यों खरीदना चाहिए, ना ही आपको एक पेट्रोल वाला व्हीकल, क्योंकि जिस तरह से पेट्रोल का रेट अभी सौ रुपये के सेंचुरी मार चुके हैं, तो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रिक व्हीकल ही ज़्यादा प्रेफर करना पड़ेगा। तो ये है मेजर पॉइंट कि आपको एक इलेक्ट्रिक व्हीकल क्यों खरीदना चाहिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subscribe लाजमी करिए, क्योंकि subscribe करने से ही मोटिवेशन मिलता है, तो subscribe लाजमी करिए। और फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।